Hello guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है पीयूष, आप देख रहे हैं Become TechZ. And guys here we have the only T V S Sport and काफ़ी बढ़िया भाई अपना ब्लैक कलर में खड़ा हुआ है, एकदम पूरा ऑल ब्लैक, बढ़िया लग रहा है। रोड प्रेजेंस भी इसकी बढ़िया रहेगी। एंड जो ब्लैक के शौकीन है ना, ये पूरा ही विदाउट ग्राफिक्स, सिर्फ पूरा बॉडी कलर ब्लैक, खाली ब्रांडिंग मिल जाती है Tvs स्पोर्ट्स की, बाकी पूरी ब्लैक है, तो बहुत बढ़िया लगने वाली है। सो गाइस इसी का पूरा फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। वैसे ये टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, ई ट्वेंटी कंफर्टेबल इंजन है भाई अपना। मैं आपको ब्रांडिंग भी दिखा देता हूँ भाई, यहाँ पे आपको अपना ई ट्वेंटी का ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाता है। सो गाइस इसका फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, इंजन में क्या पावर एंड टॉर्क मिलता है, प्राइसिंग क्या है, माइलेज क्या दे देती है, seat height, dimension, tyre profile, braking system, हर एक एक चीज़ बात करने वाले हैं। तो गाइस इसका फुल डिटेल रिव्यू जानने के लिए वीडियो तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ऐसे ही बाइक से related interesting review, update, comparison हमेशा पाने के लिए। एंड गाइस अगर आप Varanasi नियर बाई से बिलोंग करते हो, Tvs की कोई भी प्रोडक्ट चाहिए, बिल्कुल इस डीलरशिप पे आ सकते हैं। शोरूम का सारा कॉन्टैक्ट डिटेल आपको स्क्रीन पर शेयर हो रहा होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर चेकआउट कर सकते हो। चलिए फिर बिना देरी के इस डिटेल रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं गाइस की से तो कुछ ऐसी की यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। स्पोर्ट्स में यहाँ पे Tvs की ब्रांडिंग मिलेगी एंड टू कीज मिल जाती है भाई। एंड गाइस अब बात कर लेते हैं इसके variant, colour option and pricing की। तो भाई टोटल टू वेरिएंट में आती है, एक आती है भाई अपनी ओनली किक एंड एक आती है सेल्फ प्लस किक। तो आपके सामने जो खड़ी हुई है वो भाई अपनी सेल्फ स्टार्ट के साथ अपना किक भी, अगर आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे आपको को kick Start भी मिल जाता है और सेल्फ स्टार्ट भी देखने को मिल जाता है। और गाइस अगर बात करेंगे कलर ऑप्शन की, टोटल सेवन कलर ऑप्शन के साथ आती है। काफ़ी सारे कलर चॉइसेस, आप किसी पर भी जा सकते हो। अप्रॉक्स अगर प्राइसिंग की बात करते हैं तो ये आपको seventy six thousand four hundred rupees on road cost करने वाली है। एंड ऑन रोड प्राइस बिल्कुल डिफरेंस सिटी स्टेट में वेरी कर सकता है भाई। एंड छिहत्तर हज़ार में काफ़ी बढ़िया, मतलब इस प्राइस रेंज में बहुत बढ़िया निकल के आ जाती है भाई ये बाइक। अगर आप देखते हो तो पंचानवे हज़ार तक भाई अपनी जेस्ट जा रही है, ठीक ही है भाई तब तो। सो गाइस ये था इसका overall variant, colour option, pricing वगैरह। आप फ्रंट से स्टार्ट करते हैं कि मैंने दिखाई दिया है कुछ ऐसी गाइस ओवरऑल यहाँ पे फ्रंट प्रोफाइल मिल जाती है अपने स्पोर्ट की, और ब्लैक कलर पूरा ही पूरी बॉडी कलर ब्लैक मिलती है। यहाँ पे आप देखेंगे तो थोड़ा सा डिज़ाइन भी बढ़िया लग रहा है अपने को। Tvs की ब्रांडिंग मिल जाती है, ये सब पूरी ब्लैक मिलेगी। रिफ्लेक्टर बेस हेलोजन सेटअप में मिलती है। हेडलैम्प, टर्न सिग्नल देख रहे हैं तो भाई ये भी अपनी नॉन फ्लेक्सिबल अपनी रिफ्लेक्टर बेस हेलोजन सेटअप में मिलती है। और ठीक है, रियर व्यू मिरर्स आ जाते हैं, बढ़िया प्रोफाइल आ जा रही है, थोड़ा बल्कि लुक भी है प्राइस रेंज के हिसाब से। एंड यहाँ पे देखेंगे तो अपने number plate holding setup just headlamp के नीचे। फ्रंट में अपने को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। फेंडर को देख रहे हैं, मतलब मडगार्ड को, तो यहाँ पे अपने फाइबर के मडगार्ड मिल जाते हैं। सस्पेंशन मैंने बता ही दिया है। एंड अगर टायर प्रोफाइल की बात करते हैं ना भाई, तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया मतलब ग्रिप के साथ अपना मिल जाता है टायर। एंड यहाँ पे देख रहे हो तो भाई अपने को जो टायर मिलता है, एक सेकंड में देख लेता हूँ, हाँ तो अपने सेवेंटी इंचेस के मिलते हैं टायर। एंड प्रोफाइल की बात करें टू पॉइंट सेवन फाइव भाई अपने प्रोफाइल के टायर मिल रहे हैं। सत्रह इंच के यहाँ पे आपको अलॉय व्हील मिल रहे हैं और काफ़ी बढ़िया ब्लैक कलर का अलॉय व्हील आता है, ड्रम ब्रेक के साथ आता है, डिस्क ऑप्शन नहीं अवेलेबल होता है स्पोर्ट में। एंड यहाँ पे सी बी एस के साथ आता है, कॉम्बी ब्रेकिंग के साथ, तो ब्रेकिंग थोड़ी बढ़िया हो जाती है। यहाँ पे आपको नॉन फ्लेक्सिबल रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं फेंडर पे, दोनों ही side, right and left side.
बाकी गाइस ये था टायर प्रोफाइल, सस्पेंशन, ब्रेकिंग वगैरह। और यहाँ पे टेलीस्कोपिक अपना फ्रंट में सस्पेंशन आ रहा है, साइड प्रोफाइल से आ रहा है। तो भाई ये है इसकी proper left side profile. And guys left side profile में सबसे पहले फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करते हैं। तो यहाँ पे गाइस अपने को ten litre fuel tank capacity के साथ आती है, दस लीटर। और काफ़ी बढ़िया अपने को टैंक पे Tvs की थ्री डी ब्रांडिंग मिल जाती है भाई, सही है। यहाँ पे फ्यूल लो मिलेगा, ई ट्वेंटी कंफर्टेबल इंजन है तो उसका यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। दोनों ही तरफ Tvs की ब्रांडिंग मिलेगी भाई अपना, सही है। और यहाँ पे आप देख रहे हो तो भाई अपने को एक और ग्राफिक्स मिल जाती है, पूरी फ्लैट सीट आती है, कुशनिंग भी डिसेंट है। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिशिंग में मिल जाती है भाई अपनी ग्रैब रेल हैंडल, Sport की ग्राफिक्स मिलेगी। रियर में अपना को डुअल रिंग टाइप सस्पेंशन मिलते हैं। वीमेंस के लिए sari guard, foot rest, again women's के लिए फुट रेस्ट ही नहीं, ये अपने रियर पैसेंजर के लिए है अगर कोई मैन है तो, और वीमेंस के लिए ये है। और यहाँ पे आपको फोर स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है। तो गियर लीवर्स, Tvs का ये अपना भाई engine one hundred ten C C का काफ़ी बढ़िया एक Tvs का इंजन है ये अपना। फेंडर पर मिल जाता है भाई अपना। एंड यहाँ पे आपको लेग गार्ड बोल सकते हो, बम्पर बोल सकते हो, मिल जाता है एक। एंड यहाँ पे हॉर्न की placement single stand double stand दोनों ही देखने को मिल जाता है। और फिर से एक बार पूरा साइड प्रोफाइल आप चेकआउट कर ही लो भाई। पूरी गाड़ी मिलती है अपनी ब्लैक कलर की, जहाँ पे खाली Tvs Sport की ब्रांडिंग मिलेगी और कहीं कोई भी ग्राफिक्स वगैरह नहीं मिलते हैं। और यहाँ पे ये जो सीट पे आप देख रहे हो भाई, थोड़ा सा ग्रेज फिनिश दे दिया ना, इसकी वजह से लुक इनहेंस हो जा रहा है भाई। पर्सनली मुझे तो काफ़ी सही लग रहा है। एंड चैन कवर देख रहे हैं तो फुल चैन ड्राइव सिस्टम आता है फुल कवर के साथ। एंड ये फाइबर का अपने को मिल रहा है, ये अपना जो चैन कवर है, यहाँ से भाई अपना ग्रीसिंग वगैरह आप करा सकते हो। Rear tyre profile braking system की बात करें तो यहाँ पे थ्री प्रोफाइल का अपना भाई टायर मिल रहा है एंड सेवेंटी इंचेस का अलॉय व्हील मिल रहा है, ब्लैक कलर का अलॉय व्हील बढ़िया है। एंड यहाँ से भाई आप अपना सीट ओपन कर सकते हो, फिजिकल की नोब मिलता है सीट ओपन करने के लिए। एंड थोड़ा सा एक बार हम लोग एम I D को ऑन करते हैं तो रियर का टेल लैम्प देखते हैं चलता है कि नहीं। तो भाई यहाँ पे एम I D on करने के बाद कोई भी टेल लैम्प वगैरह नहीं चलता है अपना भाई। सिल्वर फिनिशिंग में ग्रैब रेल हैंडल, Tvs की ब्रांडिंग। एंड यहाँ पे अपने को रिफ्लेक्टर बेस हेलोजन सेटअप में मिलती है, ब्रेक लाइट, टर्न सिग्नल भी वही हेलोजन है, नौ पक्ष reflector, number plate holding setup, fender, ये सब मिल जाती है भाई अपने को। रियर प्रोफाइल अगर आप चेक करोगे भाई कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है अपने को Tvs Sport में। ग्रिप काफ़ी सही है। एंड गाइस अब आ रहे हैं इसके लेफ्ट साइड प्रोफाइल की तरफ, तो कुछ ऐसा ओवरऑल यहाँ पे अपने को मिल जाती है। Right side profile, sorry left side profile तो अभी मैं था ही। टेन लीटर की fuel tank capacity, again T V S की ब्रांडिंग, Sport की ब्रांडिंग काफ़ी बढ़िया। सेल्फ के साथ साथ किक भी अपने को मिलती है, ब्रेक लीवर मिलेगी, फुट रेस्ट, कुछ ऐसा एग्जॉस्ट मिलता है विथ मफलर। और काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को क्रोम ट्रीटमेंट में मफलर मिल जाते हैं। रियर में भी ड्रम ब्रेक आता है भाई अपना वन थर्टी एम एम का, सेवेंटी इंच का अलॉय व्हील, ये अपना फ्रेम देखने को मिलेगा, Tvs की ब्रांडिंग। एंड एम I D को देखते हैं भाई कुछ ऐसा अपने को यहाँ पे मिल जाता है semi digital M I D, जहाँ पे गाइस देख रहे हो इधर स्पीडोमीटर ऊपर अपने को मिल जाती है, ट्रिप मीटर वगैरह एंड ओडोमीटर। एंड यहाँ पे आप देखेंगे तो भाई अपने को मिल जाता है फ्यूल गेज, पावर की पावर की ब्रांडिंग मिलेगी, इंजन चेक लाइट, एंड यहाँ पे neutral, turn signal, high beam, low beam, side stand वगैरह की ब्रांडिंग मिल जाती है। सेमी डिजिटल अगर आपने बोलोगे तो पूरा एनालॉग है भाई, सेमी डिजिटल में कोई डिजिटल कोई चीज़ ही नहीं, खाली ये सब देख रहे हो तो अपना एल ई डी, ये अपना लाइट है। बाकी कुछ ऐसा मिल जाता है भाई अपना एम I D. यहाँ पे आपको मिलेगी हैंडल बार्स। एंड स्विचेस की बात करते हैं तो राइट साइड में मिल जाती है भाई अपनी सेल्फ स्टार्ट की स्विच, लेफ्ट साइड में देख रहे हो भाई अपना पीछे मिल जाता है pass, high beam, low beam, turn signal and horn का स्विच। बाकी गाइस सिंगल हॉर्न के साथ आता है।
रियर व्यू मेरा वगैरह अपने को देखने को मिल जाते हैं। एंड बात करते हैं भाई इसको ओवरऑल टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की, तो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन सबसे पहले डायमेंशन की बात करेंगे तो ओवरऑल लेंथ की बात करते हैं भाई यहाँ पे आपको nineteen hundred fifty M M की लेंथ मिलेगी, seven hundred five M M की विड्थ मिलेगी, थाउजेंड एटी एम एम की ओवरऑल हाइट मिलेगी, twelve hundred thirty six M M की wheel base, one seventy five M M की ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी बढ़िया यहाँ पे देखने को मिल जाती है one seventy five M M की। एंड कर्वेट देख रहे हो तो भाई अपने को वन हंड्रेड ट्वेल्व के जी की मिल जाती है and seven ninety M M की सीट हाइट। तो थोड़े से शॉर्ट राइडर है ना, तो मतलब ठीक है भाई सेवन नाइन्टी एम एम भाई अपना स्टैंडर्ड मैक्सिमम सभी व्हीकल्स में आता है, सही है सीट हाइट वगैरह। एंड कर्वेट भी सही है एक सौ बारह के जी की, बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं है वेट में। और ये था भाई इसका ओवरऑल डायमेंशन वगैरह, weight, seat height, ground clearance वगैरह। अब बात करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की। मेन तो यही है इंजन में क्या पावर एंड टॉर्क, माइलेज वगैरह क्या क्या दे देती है। तो गाइस यहाँ पे देख रहे हैं तो भाई अपने को जो इंजन मिलता है वो मिलता है one hundred nine point seven C C single cylinder air cooled F I B S six phase two engine, E twenty compatible engine है। और पूरी बॉडी कलर ब्लैक मिलती है, साथ में इंजन भी ब्लैक आ रहा है, तो पूरी एकदम जेट ब्लैक हो जा रही है अपनी Sport. और पावर की बात करेंगे तो eight point one eight B H P power मिलती है seven thousand three hundred fifty R P M पे and eight point seven N M का टॉर्क मिलता है forty five hundred R P M पे। माइलेज ये आपको बहुत बढ़िया भाई sixty eight to seventy kilometre per litre तक दे देती है। पहले तो और भी ज़्यादा था, लेकिन अब धीरे धीरे इंजन के अंदर सिस्टम करते करते, खेल करते करते तो माइलेज तो अपना रिड्यूस होता ही रहेगा भाई। And ninety kilometre per hour तक की टॉप स्पीड निकाल के दे देती है और टेन लीटर की फुल टैंक कैपेसिटी के साथ आ रही थी भाई। सो गाइस ये था भाई अपने T V S Sport black colour का फुल डिटेल रिव्यू। हर एक चीज़ मैंने बता दिया, डायमेंशन वगैरह और यहाँ पे क्या इंजन में पावर एंड टॉर्क देखने को मिलता है। और प्राइसिंग मैंने वीडियो की स्टार्टिंग बताया था, फिर से बता दूँ, ये आपको भाई ऑन रोड कॉस्ट पड़ती है seventy six thousand four hundred का। बिल्कुल डिफरेंट सिटी स्टेट में भी प्राइस वेरी कर सकता है। बाकी गाइस इंजन में देख रहे हो तो पावर एंड टॉर्क भी ठीक ही मिलता है one ten C C segment के हिसाब से। एंड यहाँ पे माइलेज भी काफ़ी बढ़िया अपने को निकाल के दे देती है Sport. बाकी गाइज ये था इसका फुल डिटेल रिव्यू। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड ब्लैक कलर में तो मुझे बहुत बढ़िया लग रही है, आपको भी जचने ही वाली है। ये एक ऐसा कलर ऑप्शन है ना कि जिसको जो तड़क धड़क नहीं पसंद है उसके लिए भी सही है, फॉर्मल लुक के लिए भी सही है, ऑफिशियली भी सही है, सही है भाई। बाकी गाइज ये था भाई फुल डिटेल रिव्यू। वीडियो अच्छी लगी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, till then take care, bye bye.